बिहार राज्य के प्रारंबिक स्कूलोँ में 40,506 प्रधान सिख्चकों की बहाली के लिए योग्य सिख्चकों को फिर से आवेदन का मौका दिया गया है 9 सितमबर से 23 सितमबर तक ओनलाइन आवेदन किये जा सकते हैं ओनलाइन आवेदन में सुधार करने की अंतिम्तिती 30 सितंबर तक है 150 अंकों की लिखित बस्तुनिष्ट परिक्षा 18 दिसंबर को होगी BPSC के संजुक्त सची उसा परिक्षा नियंतरक अमरेंद्र कुमार ने मंगलबार को इसकी सुचना जारी कर दी जो सिक्षक अभियर्थी पहले से आवेदन दे चुके हैं उन्हें दुबारा आवेदन करने की कोई आवशेक्टा नहीं है BPSC और सिक्षा अभिभाग के अधिकारियों के बीच पिछले दिनों बैठक के बाद प्रदान सिक्षक के सिलेबस भी सरल कर दिये गए हैं 40,506 प्रदान सिक्षक की बहाली के लिए पहले 20 मही तक आवेदन लिये गए थे 1,07,000 सिक्षकों ने प्रदान सिक्षक पद के लिए आवेदन कर दिया है अभी तक 150 अंकों की होगी परिक्षा प्रदान सिक्षा के लिए लिखित परिक्षा जो है वो 150 अंकों की फिक्स की गई है सभी वस्तुनिष्ट होंगे इसमें DL8 भी साय से 75 अंक होंगे जबकि समान अध्यन में आठवी अस्तर के प्रारंभिक गणीत भी संके होंगे आपको साथी यह भी बता दे कि इसका जो सिलेबस है वो 30 के नीचे काही रहने वाला है साथी आपको यह भी बता दे कि इसमें जो वस्तुनिष्ट कोश्टन होंगे उसमें आपको मातर चार ओप्सन होंगे जिसमें से आपको एक सही Correct करना है उनी अभियर्तियों को आवेदन करना है जिन्हों ने अभी तक नहीं किया है अगर वे अभियर्थी जो पहले आवेदन कर चुके थे पिछली बार उन्हें इस बार आवेदन करने की कोई ज прав नहीं है इसका सिले बस क्या होगा और क्या-क्या टोपिक पढ़ें अगर आपको ये जनकारी जाननी है तो आप हमको कमेंट कीजी आप दूसरी वीडियो इस चैनल पर बना देंगे चैनल में बने रहने के लिए धन्य बाद वीडियो को लाइक सब्सक्राइब जरू कीजी